भारत के महत्वाकांक्षी अंतरिक्ष प्रयासों के केंद्र में एक मनोरम यात्रा में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम sriharikota रेंज को अपने प्राथमिक प्रक्षेपण स्थल के रूप में स्थापित करने के भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ISRO के रणनीतिक निर्णय के पीछे के रहस्य को उजागर करते हैं। इसकी प्राचीन तटीय स्थिति से लेकर इसके रणनीतिक लाभ तक हम उन कारकों पर गौर करते हैं जो sriharikota को भारत के लिए ब्रह्मांड का चुना हुआ प्रवेश द्वार बनाते हैं। हमारे साथ जुड़ें, क्योंकि हम इतिहास, महत्व और इस शांत द्वीप को सितारों तक पहुंचने वाले सपनों के लॉन्च पैड में बदलने के लिए किए गए अपार प्रयास का पता लगा रहे हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ISRO ने अपने अंतरिक्ष अभियानों के लिए मुख्य प्रक्षेपण स्थल के रूप में भारत के दक्षिण पूर्वी तट पर स्थित एक द्वीप sriharikota को चुना है। इस पसंद का मुख्य कारण इसका स्थान है। sriharikota भूमध्य रेखा के करीब स्थित है, जिसका अर्थ है कि इसमें अंतरिक्ष यान के लिए अनुकूल प्रक्षेपण पथ है। इससे अंतरिक्ष यान को बढ़ावा मिलता है क्योंकि यह पृथ्वी के घूर्णन द्वारा प्रदान की गई अतिरिक्त गति का लाभ उठाता है। भूमध्य रेखीय स्थिति अंतरिक्ष यान की भारत में शीघ्र वापसी की भी अनुमति देती है, जिससे इसकी सुरक्षा सुनिश्चित करना आसान हो जाता है। इसके अलावा sriharikota के आसपास का क्षेत्र बहुत कम आबादी वाला है, जिससे प्रक्षेपण गलत होने पर जनता को चोट लगने का जोखिम कम करने में मदद मिलती है। यह द्वीप सुरक्षा के लिए भी आदर्श है, क्योंकि इस तक आसानी से पहुंचा जा सकता है और सैन्य कर्मियों द्वारा आसानी से इसकी निगरानी की जा सकती है। क्षेत्र में मौसम की स्थिति भी प्रक्षेपण के लिए अनुकूल है। यह क्षेत्र आमतौर पर बादलों और तेज हवाओं से मुक्त है, जो प्रक्षेपण को बाधित कर सकता है। इसके अलावा क्षेत्र में वर्षा का स्तर कम होता है, जो यह सुनिश्चित करने में मदद करता है कि लॉन्च पैड अच्छी तरह से बनाए रखा गया है। अंततः ISRO ने sriharikota के बुनियादी ढांचे में भारी निवेश किया है, जिससे यह एक आदर्श प्रक्षेपण स्थल बन गया है। ISRO ने दो लॉन्च पैड और कई अन्य सहायक सुविधाओं जैसे launch control centre, mission control centre और ट्रैकिंग और डेटा अधिग्रहण नेटवर्क का निर्माण किया है। इसने ISRO को अपने अंतरिक्ष अभियानों को अधिक दक्षता और सटीकता के साथ पूरा करने में सक्षम बनाया है। कुल मिलाकर sriharikota अपने अनुकूल स्थान, अनुकूल मौसम की स्थिति और मजबूत बुनियादी ढांचे के कारण ISRO के लिए एक आदर्श प्रक्षेपण स्थल है। इससे यह सुनिश्चित होता है कि ISRO अपने अंतरिक्ष अभियानों को अधिक सुरक्षा और सटीकता के साथ अंजाम दे सकता है। जैसे ही हम इस उल्लेखनीय यात्रा का समापन कर रहे हैं, हम आपको अंतरिक्ष अन्वेषण की दुनिया में अधिक आकर्षक अंतर्दृष्टि के लिए हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आमंत्रित करते हैं।
sriharikota और ISRO की सितारों के प्रति अटूट प्रतिबद्धता की कहानी पीढ़ियों को प्रेरित करती रहती है। इस असाधारण अन्वेषण का हिस्सा बनने के लिए धन्यवाद। अधिक विस्मयकारी सामग्री के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। हम एक साथ मिलकर सितारों तक पहुंचते हैं। अलविदा और अगली बार तक ऊपर देखते रहें।